Hello friends, welcome again to the world of maths by Amir बहुत लोगों ने मुझसे पूछा कि SSE CGL means का source क्या है questions काफी नए थे differently questions काफी नए थे concepts बहुत पुरा ने है ये लग बात है कि CGL स्वालों ने उस concept को देखा नहीं वो ये बोल रहे है कि concepts cat के है to be very honest concept maths के है या cat के लोग उन्हें परते हैं तो उन्हें लगता ये concept cat का है तो नहीं ये concept maths का है और मैं एक बार बार बोलना चाहूँगा इस वीडियो में aim of this video is to let you know the source ये जो aim है आपको ये बताने का है कि questions कहां कहां से आये थे या उस type के questions कहां कहां दिखे हैं किस book में दिखे हैं मेरा कहीं कभी aim नहीं है कि मैं अपने को promote करूँ दूश्रा मेरा कहीं ये aim नहीं है कि मैं किसी और source या writer या किसी website को demote करूँ तो start करते हैं ये question बहुत ज़्यदा viral हुआ है Facebook पे and other social media पे कि ये question आया कहां से तो one of the source जो है I think ये दूनों figure same है question same है इसने greatest एक ने इस question को post किया है link आपके सामने दिख रहा है वीडियो में and link आपके description में भी है और आप जा के check करना चाहो तो वहाँ पे आपको ये question दिख जाएगा but क्या ये single source है ये देखना है another source जो इस question का है ये question number 48 है उस book का भी link इस video में है आप उहाँ जा के देख सकते हो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि सर्ण निसित के सिन्हा ने copy paste किया है greatest tech से या greatest tech ने copy paste किया है निसित के सिन्हा से हो सकता है greatest tech के पास इसका right हो तो मैं उन्हें गलत नहीं बोल रहा हूँ बट अगर उनके पास इसका right नहीं है तो उन्हें credit देना चाहिए तो please greatest tech आप मेरे words को दिल पे मत लीजेगा जश्ट एक suggestion है मुझको नहीं पता कि internal story क्या है बट आप help कर रहे हो अगर आपसे कोई भी बोलता है कि यह vocab इस dictionary से आया है तो आप मानोगे कि dictionary source है नहीं यह जो चार जगह है यह compilation है concept का questions तो यहीं से आएंगे because concept maximum यहाँ पर लिखी हुई है in simple language में जैसे यह question हुआ square किसी triangle के अंदर मैं आपसे यह बोलना चाहता हूँ आप math by image की page पर जाएए वहाँ पर आप जाके सारे image को download कीजिए या blog पर जाएए blog में compilation पढ़ा हुआ आप उसे डाउनलोड कर दीजिए आपके future में और काफी help करेगा काफी सारे questions यहां से आपको आते हुए अपने exam में दिखेंगे because almost सारे concept का compilation है मैं इसे source नहीं बोल रहा हूँ but मैं इसे platform बोल रहा हूँ आप जहां से पर सकते हैं geometry album या maths album इससे आपको कही न कहीं questions मिलेंगे या या आप YouTube चैनल पे भी जाके सारे videos को देख सकते हैं concept notes कर सकते हैं यह सारा source नहीं है यह सारे compilation है concepts के and questions के इससे questions तो आने ही आने है it's just like same जो मैंने example दिया dictionary से word आना है उसी तरह यहां से questions आना ही आना है अगर आपको पता है कि questions कहां से आ रहे है तो आपको कैसी पढ़ाई करनी चाहिए यह suggestions मेरा first learn the maximum from your mentors आप जिस teacher के अंदर पढ़ रहे हो आपके लिए best देना चाहते है वो knowledgeable है यह नहीं बोलना चाहिए किसी teacher को कि teacher को कुछ नहीं पता है बस shortcut सिखाता है वो teacher undoubtedly आप से जाला जानता है वो shortcut साथ इसलिए सिखा रहा हो because SSE में shortcuts आते थे but हाँ concepts को भूलना नहीं चाहिए आपको अपने mentors को respect कीजिए उनसे पढ़ाई कीजिए और अच्छे पढ़ाई कीजिए second suggestion में दो देना चाहूंगा वो previous year के questions करने मच्ट है अगर आपने previous year का question नहीं किया है तो इसे please कीजिए because वो questions आ चुके हैं और काफी अच्छे questions है अगर आपने previous year कर लिया है तो आप अरुन सर्मा, निसीत के सिन्ना या शरवेश कुमार तीनों में से किसी भी एक book को उठा के या तीनों cat के लिए quantity books create करते है को उठा के आप solve कर सकते है क्या आप 200 school ला सकते है 190 school ला सकते है इन सब को करने के बाद तो मैं बुनूँगा ये depend करता है आपके and आपके speed पर पर हाँ इन तीनों books की कुछ अपनी खास्यत और कुछ अपनी खामिया भी है तो आप तीनों में से किसी एक को उठा सकते हैं उसको solve कर सकते हैं बट हाँ एक बात या रखिएगा राह पकर तू एक चला चल पा जाएगा मधुसाला तो किसी एक book को उठाईएगा उसको अच्छे से solve कीजिएगा तो आपका concept काफी improve करेगा अगर आपने previous year solve कर लिया अगर आपने ये book solve कर लिया तो मैं जाके बोलूँगा 500 series and concept video जो मैं upload करता हूँ या share करता हूँ उसको देखिए because मेरे question 500 series is the series of cat question जो मैं 500 series release करता था तो वो तभी कीजिएगा जब आपने पहले दो कर लिये होंगे because ये concept थोड़े से ज़्यादा है या आप ये मान सकते हो बहुत ज़्यादा conceptual है concept video मैं जो upload करता था अभी तक वो only cat के लिए है मैं ये always try किया हूँ कि वो छोटे मैंने always ये try किया है कि वो इतने अराम से समझ में आया कि कोई भी उसे समझ ले तो मैंने concept को lucid और layman terms में represent करने की कोशिस की है बट हाँ आप जिस mentor से पढ़ रहे हैं उनसे अच्छे से पढ़िए अगर आपने ये दोनों काम बहुत अच्छे से कर लिया तो अरून सर्मा निसित केसिना या सरवेश हुमार या दो-तीन बुक और भी है उनमें से किसी एक बुक को लिजे और solve कीजे मैं किसी भी बुक को promote नहीं कर रहा हूँ या आपके उपर है कि आप किस बुक को उठाना चाहते हैं अगर आपने इतना कर लिया है तो concept video जो set होते हैं मेरे आप उसको देखिए और 500 series मैं sigils के लिए नहीं बूलूँगा बट बहुत सारे questions के concept वहाँ से भी दिखें आप उसे solve कर सकते हैं तो ये मेरा suggestion है और एक बार और प्लीज ग्रेटेश्टेक आप ये मत मानना कि मैं आपको blame करना हूँ कि आपने copy paste किया है आपके पास हो सकती है इसका right हो अगर आपके पास right नहीं है तो आपको credit देना चाहिए और मैं ये सारे commenters को बोड़ रहा हूँ कि अगर आप कहीं से भी कुछ copy paste करते हैं या concepts समझ के लिखते हैं तो हमें उन्हें credit देना चाहिए क्योंकि मैं जब भी Pythagoras theorem पढ़ाता हूँ तो मैं बोलता हूँ कि ये Pythagoras theorem है P square plus B square by H square is the Pythagoras theorem क्यों बोलते हैं वो respect है नहीं तो कोई ये भी वह सकता है कि उन्होंने create किया है कि P square plus B square is equal to H square एक ही request है mentor से प्रीज आप credit दिया कीजिए इससे आपकी value गिरेगी नहीं आपकी महांता बढ़ेगी दूश्रा student आपसे बस ये ही request है कि आप अच्छे से पढ़ाई कीजिए completion बहुत ज़्यादा tough होते जा रही है तो आपको पढ़ना पढ़ेगा आप अच्छे से पढ़ाई कीजिए किसी एक चीज़ को उठाईए धंग से solve कीजिए next में move कीजिए धंग से solve कीजिए आपके पास time बहुत कम है so please अभी से start कीजिए सारे mentors चाहे मैं हूँ या कोई और भी है वो आपके लिए काम करना है and mentors की बुराई करना बंद कीजिए बुराई करनी है तो आप अपनी बुराई कीजिए क्या आपने result लाया आपने result नहीं लाया तो आप खुद की बुराई कीजिए आप mentors की बुराई मत किए कि उन्होंने अच्छे चे नहीं पढ़ाया तो मैं आपसे बस इतना ही बोलना चाहूंगा यह आपका source है आप इसे follow कीजिए अच्छे से follow कीजिए अपना best दीजिए result भी आपको best मिलेगा Thank you and happy learning and bye-bye